हेलो फ्रेंड्स, chapter 6 से एग्जांपल नंबर 5 करेंगे। If a transversal intersects two lines such that the bisectors of a pair of corresponding angles are parallel. पहले इतना फिगर समझिए। अगर कोई ट्रांसवर्सल दो लाइंस को काटती है ऐसे, और यहाँ दिया हुआ है कि bisectors of a pair of corresponding angles, यहाँ पे ये करस्पॉन्डिंग एंगल और एक ये करस्पॉन्डिंग एंगल हो गया। इनके जो बाइसेक्टर्स है ना, जैसे ये इसका बाइसेक्टर हो गया एंगल का और ये इसका बाइसेक्टर हो गया, ये दोनों पैरेलल है। Then prove that the two lines are parallel. तो आपने ये प्रूव करना है कि ये जो दो लाइंस है ना, ये भी पैरेलल है। फिगर आप खुद बनाओगे और बनाने के बाद इस फिगर की नेमिंग कर लेंगे। मैंने यहाँ पे ये फेयर फिगर बना रखी है। यहाँ पे हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो दे रखा है एक बार फिर से समझ लीजिए। पी क्यू और आर एस ये दो लाइंस हैं, इनको ए डी एक ट्रांसवर्सल काटती है और यहाँ ये जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स बन रहे हैं ये वाले ए बी क्यू और बी सी एस, इनके ये बाइसेक्टर्स हैं बी ई और सी जी। बी ई और सी जी यहाँ पैरेलल दे रखे हैं। जो दिया हुआ है फिगर के अकॉर्डिंग पहले वो गिवन लिख लेते हैं। तो गिवन में बी ई जो है ये बाइसेक्टर है, is the bisector of angle A B Q. इसी तरह से जो सी जी है ये बाइसेक्टर है बी सी एस का। C G is the bisector of angle B C S और बी ई पैरेलल सी जी के दिया हुआ है, B E is parallel to C G. To prove में लिख लेते हैं, टू प्रूव करना है कि P Q parallel to R S, P Q is parallel to R S. अब यहां से प्रूफ स्टार्ट करते हैं। देखिए हमें यहां पे ये गिवन है कि जो बी ई और सी जी हैं ये पैरेलल है, तो बी ई और सी जी पैरेलल है, इनको भी तो ये जो ए डी है ये ट्रांसवर्सल काटती है, इतना लिख लेते हैं पहले, as BE parallel to C G and AD is transversal. जब ऐसा है तो फिर ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स बन जाएंगे। इन पैरेलल लाइंस को सिर्फ आप इतना देखिए, फिगर में आप कंफ्यूज हो जाओगे। मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि ये बीई है और यहाँ पे ये सी जी है, इन्हें ये जो ए डी लाइन है ये काट रही है, ऐसे काट रही है, तो ये जो एंगल है ये करस्पॉन्डिंग एंगल हो गए हैं। यहाँ पे इनके लिए जो करस्पॉन्डिंग एंगल ये हैं जिन पे मैं ये मार्क कर रहा हूँ डबल वाला, ये इनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स हो गए हैं। तो ये दोनों बराबर होंगे, यानी ए बी ई बराबर होगा और बी सी जी ये बराबर होगा। ये लिख लेते हैं हम कि एंगल ए बी ई ये बराबर होगा एंगल बी सी जी के। क्यों? क्योंकि ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल्स। अब जितने पे मैंने निशान लगाया है ये बराबर है, और जो नीचे नीचे का जो पार्ट है ना जिस पे निशान नहीं लगाया है ये इसके बराबर होगा, क्योंकि बी ई बाइसेक्टर है इस पूरे एंगल का, तो ये जितना पे निशान लगाया ये तो हाफ है ना, तो इनके जो डबल अगर हम करेंगे, यानी इतने एंगल का अगर मैं ट्वाइस करूंगा यहाँ पे और इस एंगल का ट्वाइस करूंगा यहाँ पे, तो इनके ट्वाइस भी बराबर होंगे। अगर A B E B C G के बराबर है तो इसका ट्वाइस मैं करूंगा, यानी twice of A B E, तो ये twice of angle B C G के बराबर ही होगा। और इनके ट्वाइस का मैं नाम यहाँ पे फिगर के अकॉर्डिंग लिख सकता हूँ ए बी क्यू और B C S. Angle A B Q बराबर एंगल बी सी एस। अब मैंने इतना दिखा दिया कि ए बी क्यू, जिस पे मैं ये रेड मार्क कर रहा हूं, ए बी क्यू और बी सी एस, इन दो एंगल्स को मैंने इक्वल दिखा दिया। अब यहां देखिए ये जो दो एंगल्स हैं ये पी क्यू और आर एस लाइन के ऊपर बन रहे हैं और ए डी यहाँ पे ट्रांसवर्सल है, तो ये खुद भी करस्पॉन्डिंग एंगल्स हो गए, ये पूरे पूरे ए बी क्यू और बी सी एस। अब इस बात को लिख लेते हैं कि also they are corresponding angles formed by transversal AD with PQ and RS. PQRS पर AD transversal इन्हीं दो एंगलों को बना रही है और ये दोनों एंगल यहाँ पे करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं, इसलिए अब करस्पॉन्डिंग एंगल्स जब बराबर होते हैं तो वो जो दो लाइंस हैं वो पैरेलल होती हैं। तो देयरफॉर यहाँ से हमारा डायरेक्ट आंसर आएगा कि PQ जो है ये पैरेलल होगी RS के। कौन सा रूल लगा है इसके अंदर? Converse of corresponding angle axiom लगा है, converse of corresponding angles axiom, कि अगर कोई दो लाइन है उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स अगर बराबर हैं तो वो दो लाइन पैरेलल होंगी। ये हमने प्रूव कर दिया, हेंस प्रूव्ड।